हाई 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 चेक करो दोस्तों इस चीज को कैसे मेल्ट हुई है दोस्तों इसमें और अब दोस्तों बहुत गरम यह इस तरह से आपने शिम्लमिच काड़ देनी है और हमने यहां पे लिया है पनीर यह भी बहुत तादा पनीर है और इसके बाद क्या करना है आप स्लाइश हलो मैं ब्यूटिफुल फैमिली कैसे आप सभी आप सभी के लिए एक मज़ेदाव सी रैस्पी लिया हूँ ब्रेकफास्ट तो आप सभी करते हो यार और ब्रेकफास्ट में आप मैक्सिम प्रांथा खाते हो तो प्रांथा खा खा कर अगर थक गए हो वही अलू वाल झे भी के दोस्त काटेंगे शिम्ला मिर्च काट में शिमला करता है और यहां पे लिए है पनीर यह भी है שे सलायस में काटें हुए प्याज और यह हमने दोस्तूरी में फ। यह हमने ले लिके यहां पर चंगा क्ठ तो सब को Г cast लाक या चंभी मिलें इसमें नमक लोगे जितना आप नमक अपने स्वाद अनुसार अपना अपना टेस्ट के नुसार नमक लेजिए और फिर रल्द20 जा रहा है हमारा गरम मसाला और गरम मसाला गया जी और ये चल गए हमारी डेगी मेराच बनाएंगे दोस्तों और ये देख सकती हों ये सब चला गया है इसमें दोस्तों अब इसको हम mix करेंगे इस तरह से और सभी मसालों को आपस में मिला देंगे आप देख सकते हो इसमें पनीर है अपना ये प्याज है शिमला मिर्च है और कस्तूरी मेथी है और ये अच्छे से दोस्तों mix हो गया अब हमने यहाँ पर ये दोस्तों हमारा डो है और डो हमने पहले से आटा वेरे गुंद लिया था और यह हमारा आटे का पेड़ा बन गया है और थोड़ा सा यहां पर आटा लेते हैं यह दोस्तो हमारा आटे का पेड़े को मैं ऐसे बढ़िया गोल गोल करेंगे ताकि इसमें अच्छे से स्टॉफिंग आ सके अंदर और कुछ इस तरह से आपको यह मैं हमेशा से इसको थोड़ा बढ़ा करता हूँ ताकि अच्छे से इसके अंदर स्टॉफिंग आ जाए यह देख सकते हो आप बढ़िया स्टॉफिंग आ गई इसके अंदर तो दोस्तों यहां पर stuffing अच्छे से हम इसमें डालेंगे अंदर इसके अंदर तो यह जो भी हमारी stuffing है इसके अंदर दाल दो आप और काफी loaded प्रांठा बनने वाला है दोस्तों और सुबह जब भी आप इस प्रांठे को खाओगे तो लंच तक आपको कोई भूख निलगने वाली है पिकाज यह काफी loaded प्रांठा होने वाला है और दोस्तों इसको हम यहां पर रखेंगे और दोस्तों इसकी बाद क्या करना है आप सभी को जो यह हमने अमूल चीज भी है यह देख सकता अमूल की चीज है और बहुत टेस्टी प Slice को हम इसपे डाल देंगे ऐसे यहां पर देख सकते हो आप peppers को यहां पर दाल दिया है कि сложно Slice यहां पर आगी है और अब हमें प्रांठे को बंद करना है यह दूस्तों टास्क होता क्योंकि स्तफिंग बाहर नहीं निकलनी चीजह की तो इस तरह से आप गोल-गोल करके यह और यह यहां से हो गया जी हमारा बंद और यहां पर हमने ऐसे लॉक कर दिया और अब इसको पेड़े को गोल-गोल करेंगी दोस्तों अब बार ही आती है दोस्तों बेलने की और यहां पर आप ऐसे आटा ला दीजिए और इसको यहां पर बढ़िया ऐसे गोल-गोल कीजिए और इसके बाद यहां पर हम इसको बेलेंगे और उसके बाद हमने तववा गरम करने के लिए लगा दिया है और अब इसको बेल के बताते हैं और आपको बताती कि कैसे बनेगा हमारा परांथा खैज और ये देख सकते हुआ परांथा को बने थी है अब यहा हम लांपा परांधा ये देख सकते गहां पी ऑप ए और अब दाले गें सीटा इसको तवड पर तवर अब्तर गरब हो गया और साथ में बनाएंगे दोस्तों घी के साथ इसमें हम रिफाइंड ओयल या फिर दूसरा कोई यूज नहीं करेंगे बढ़िया घर का देशी घी के साथ दोस्तों प्रांठा बनेगा और यह देख सकते हो आप प्रांठा काफी बड़ा बन गया है तो वे के अंदर भी नहीं आ र यह देख सकते हैं आप क्या दानेदार घी है यार चेक करो इस घी को और दोस्तों यह लग रहा है दोस्तों देशी घी का लेप प्रांठे पर क्या स्वाद आने वारा है दोस्तों हमने इतना दाल दिये घी यह आंपर और इसको यहां पर पल्टी करेंगे हम अब देखना द देशी घी के साथ परांठा बन रहा है यहां पर यहां पर पल्टा दे दिया है और यहां पर दोस्तों इतना ही देशी घी लगाएंगे और यह जिए चेक करो दोस्तों तो दोस्तों हमारा परांठा तो बन जाता है पर हमारी जो साइटे होती है दोस्तों वह कच्छी रह ज सब्सक्राइब rage तो दोस्तों इस तरह से साइड कर सब परंड़ भावारे जया चांग तो दोस्तों फाइनली हमाार परंठा बन dollars değer हो चुगाई यह देख सकतेला अब परंठा बन और दोस्तों यहां पर देख सकते हो गारी शी दहीं है और छुश्च्बुएदार पारांथे को दोस्तों खोलते हैं यह देखो दोस्तों रहने वाल है दोस्तों जो चीज भरबर के आई दोस्तों इसमें यार वा जी वा आये हाय मुझसे दोस्तों रुका ही नहीं जा रहा है और प्रांथा भी दोस्तों इतना गरम है कि मैं अगर खाऊंगा तो दोस्तों पक्का मुह चल जाएगा यह दोस्तों खुश्बुए चेक करो दोस्तों और दोस्तों यहाँ पे थोड़ी लेंगे जहीं के साथ हाई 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 दोस्तों जो जायगा है क्या बताओं आपको लाजवाब है इसके दोस्तों कुछ मैं वर्ड नहीं आरे स्टाइम मेरा फोकस कर रहे हैं प्रांठा पहले कतम गरूँ वीडियो रहने दूँ दोस्तों इस तरह से आप भी घर पर प्रांठा बना सकते हो ब्रेक पांस में अगर आप वही रोज का आलू प्याल प्रांठा बना के तंग हो चुकिए चीज का इस्तमाल कीजिए और इस तरह से प्रांठा बनाएं और वीडियो चलगी हो तो लाइक कीजिए अब दोस्तों शेर कीजिए जय हिन जय भर बाई हुरी